इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनिट से ली गई है. हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को استعمال करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Piotic GM Tablet ASR दवाओं का मिश्रन है जो blood sugar के स्तर को नियंतरत करने में मदद करता है. Type 2 diabetes mellitus वाले वयसकों में रक्ट शरकरा नियंतरन में सुधार करने के लिए इस दवा का उपयोग आहार और व्यायाम के साथ किया जाता है. यह insulin के उच्छित उपयोग में मदद करता है, जिससे रक्ट शरकरा का स्तर कम होता है. Piotic GM Tablet ASR को आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधी में लिया जाना चाहिए. पेट खराब होने से बचने के लिए इसे भूजन के साथ लेना चाहिए. यदि आप एक खुराक भूल जाते हैं, तो इसे जल्द से जल्द ले लें. हाला कि अगर ये आपकी अगली खुराक का समय हो गया है, तो छूटी हुई खुराक को छोड़ दें और अपने नियमित समय पर वापस जाएं. खुराक को दो गुना न करें. ओवर डोस से निम्न रक्ट शरकरा यानि की हाइपोगलाइसीमिया हो सकता है. कुछ लोग हाइपोगलाइसीमिया यानि की निम्न रक्ट शरकरा स्तर विक्सित कर सकते हैं. जब इस दवा को अन्य एंटी डाइबिटिक दवाओं, शराब के साथ या भोजन छोड़ने पर लिया जाता है. इसे लेते समय अपने रक्ट शरकरा के स्तर की नियमित रूप से निग्रानी करें. इस दवा के अन्य सामान्य साइड इफेक्ट्स में जी मचलना, स्वाद में बदलाव, डायर्या, पेट दर्द, सिर्दर्द, एडिमा, यानि की सूजन, धुंदली द्रिष्टी, हड़ी का फ्रैक्चर और श्वसन पत का संक्रमन शामिल हैं. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको किड्नी, लीवर या दिल की कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें. गरभवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. आपका डॉक्टर इसके साथ हिलाज शुरू करने से पहले आपके किड्नी फंक्षन टेस्ट की जाँच करेगा इसे लेते समय अत्यधिक शराब के सेवन से बचें क्यूंकि इससे कुछ दुषप्रभाव विक्सित होने का खत्रा बढ़ सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद